जय हनुमान ग्यान गुन सागर जय कभीश दियतो काउजागर राम चूत अदलत भलकावा अंचन पुर्थ पवन सुत नावा महावीर बेक्रम बजरंगी तुमत निवार सुमत कैसंगे अंचन वरन विराज सुवेसा कानन कुंदल गुंचित केसा सब का ये जोसे सुक्ष्मरूपदर सियह दिखावा विर्दरूपदर लंक जनावा भीमरूपदर असुर सवादे राम चन्र के खाज सवादे लाई सजीमन लखन जियाए शीरगपीर हरश गुर लाए रगमत की दी बहुत बढ़ाए तुम मंपिये वरत सम भाई सहस्त्र बदन तुमरो यश्कावे असकई श्रीपदिकंध लगावे सनकादिक भ्रमाद मुनीसा नारद सारद सैते आईसा यमक बेरत काल जहाते खवितोवद कैसक कहाते तुम उपकाल सुधीवै कीना राम मिला राज बद दीरा तुमरो मंतुर भीशन माना लंकेश्वर भै सब जग जाना युग सहस्त्र योजन पर बानू लीलो ताई मदुर पर जाना जब मुद्र का मेल मकमाही जल धिलांग गई चरजनाही दुर्गम काज जगत केजे दे सुगम अनुकर तुमरे पापा राम दुआरे तुम रखवारे हो तन आग्या मिन पैसारे सब सुकल है तुमारी शर्णा तुम रख चक्ला हूँ तो डर्णा आपन तेज समारो आपै तीन हुलो कहाक देखापै भूत पिशाचन गट नहीं आवै महावीर जब नाम सुनावे ना सै रूग हरै सब पीरा जबत निरंतर हनमत बीरा संकट से हनमान चुडावे मन करम बचन ध्यान जो लावे सब पर राम तपस्वी राजा दिन के काज सकल तम साजा और मनूरत जो कोई लावे सोई अमज जीवन बरकावे चारो योग पर ताप तुमारा है पर सिद जगत उजियाना साज संद के तुम रखवारे असर निकंदन राम दुलारे मश्ट सिद्ध नवनर के राता अस्वर दीन जान की माता रामर सायन कुम्रे पासा सदा रहो रगबत के रासा तुम्रे भजन राम कोपा मैं जनम जनम के दुख पिसना मैं मंत काल रगवर कुर जाई जहां जनम हर भगत काई और देवता चतना धरई हनुमत से इसर्व सुक करई संकड कटे मिटे सब कीरा जो सुम्रे हनुमत वलवीरा जै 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 हनुमान को साई पिरवा करो पुर देम गिनाई जो सत्वार पाट कर कोई जूटे वन्न मास कोई जोया पड़ हनमान चालिसा वोई सित साजी गोरी सा तुर्जी गास सदा हर चे रा कीजे ना तिर जै महडे रा कीजे ना तिर जै महडे रा कीजे ना तिह जै महडे रा पवन तने संकट हरन मंगल मूरतिरू और अंत में हर्मान जी से प्रास्ना करें कि ये बल बुद्धी विद्या दे करके और क्लेश और विकारों से मेरी सफाई करके चले मत जाना मुझे छोड़ करके मत जाना 24 घंटे मेरे साथ रहो कैसे रहो कीजे ना थे तरिदे महडेरा कीजे ना थे दे महडेरा और फिर बताया कैसे रहो ये भी बताया फिर हलमान जी को याद नहीं किया है पवन पत्र को याद किया हम और आप भी रोज पवन पत्र को ही याद करें हम और आप रोज इतना राज याद रखें कि हमारा सब का शरीर पांस तत्तों से बना है धर्ती आकाश अगनी जल और वायू इन पांस तत्तों से शरीर नहीं पूरी स्ष्ष्टी की रिचना हुई है और हमारे आपके शरीर में सब रहे केवल डॉक्टर जब इतना डिकलेर करता है कि वायू तक तो ने शरीर का साथ छोड़ दिया है सांस ने शरीर में आना जाना बंद कर दिया है फिर आप कितने सुन्दर हो, कितने युवान हो, कितने तंदृस्त हो, कितने धनवान हो, कितने गुणवान हो, कितने बड़े भक्त हो उस शरीर की कीमत दो कोड़ी की हो जाती है अपनी कमाई से बनाए अपने ही घर में अपने परिवार के लोग बिना वायू के शरीर को दो-चार घंटे भी रखने को तैयार नहीं होते हैं शरीर बुढ़ा हो जाए जरजर हो जाए कौमा में चला जाए सालों साल पड़ा रहे अगर शरीर में सांस चल रही है तो डॉक्टर परिवार सब सेवा कर रहे होते हैं इसलिए रोज याद रखें कि हमारे आपके शरीर की कीमत है तो किवल वायू तक तो से है और हर्मानी से रोज प्राथना करें रबू शरील तो हमारा दो कोड़ी का है अगर इसमें वायू तक तो नहीं है और आप तो पवन पुत्र हैं वायू का बेटा वायू होता है इसलिए वायू के रूप में सांसों स्वांस मेरे हर्दे में बाज करो की जे नातरिदे माडे रार पवनतने है संकत हरन मंगल gummy तिरो पर हनमान जी से एक प्रारता और करो प्रवों जीवान जीने के लिए भगवान भी चाहिए भगवान चाहिए की ने चाहिए प्रभू जी ने के लिए भगवान चाहिए लेकिन भगवान तक हमारी पहुंच नहीं है क्योंकि ना तो जीवन में मेरे पवित्रता है ना भक्ती है आपकी पहुँच वहां तक है क्योंकि राम दुवारे तुमर खवारे होतना आग्या बिनपैसारे इसले आप अखेले मताना फिर राम लखन सीता सहिता बाबा रिदय बस हो सुरभू मेरे बाबा जिदें बसंसरभू आप तेरे हुदय में राम लक्ष्मन जानकी के साथ निवास करों और जहां भगवान का वास होता है जहां भगवान बिठाए जाते हैं उस जगे कहा जाता है भगवान का मंदिर है हमारे आपके घर में सबके ड्राइंग रूम डाइनिंग रूम बेड्रूम सारे रूम होते हैं उसमें जगे ऐसी होती है जहां भगवान को बिठाते हैं और बोलते हैं यह हमारा मंदिर है जहां भगवान का वास होता है उस जगे को भगवान का मंदिर कहा जाता है जैसे यह बत्रा फार्म हाउस का एक हॉल है लेकिन उसी हॉल में हमने भगवान को बिठाया अब यह जगे भगवान का मंदिर बन दी है मंदिर है तो ही हम सब नीचे बैठे हैं जमीन में आप ऐसे किसी पार्टी में और आपको कहा जाए जमीने बैठ जाओ ताब बैठोगे मंदिर उसे कहते हैं जहां मन के अंदर परम शांती की प्राप्ति हो उसका नाम मंदिर और मंदिर की खासियत यह होती है कि मंदिर में कोई भी कितना ही परिशान व्यक्ति आए कि जाए उसके भी मन क को शांती मिलती है तो श्री हनमान जी से रोज प्रारता करें मेरे शरीर को भी आप भगवान का चलता फिरता मंदिर बना दो जहां राम लक्ष्मन जानकी के साथ आप निबास करो ताकि मेरा शरीर भगवान का मंदिर बन जाए तो मुझे मेरे मन को मुझे शरीर को मेरे जी बना दो मेरे मन कर्म वचन से कभी किसी का बुरा सोचूं ही नहीं ऐसा मेरा दिव्य जीवन आप मेरे हिर दय में राम लक्ष्मन जानकी के साथ निवास करके बना दो अश्विर गाईये टाली जोर से वजाके राम लक्षमन जान की जै बोलो हनुमान की जै बोलो जै बोलो हनुमान की राम लक्ष्मन जान की बोल ये हनुमान दे महराय गी